श्योपुर में आज पंडित दीनदयाल उपाध्याय का दीनदयाल पार्क में कार्यकर्ताओं के द्वारा जन्मदिन मनाया गया। जन्मदिन दीनदयाल पार्क में उनकी प्रतिमा पर पुष्पाहार पहनाकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय का जन्मदिन मनाया गया। इस अवसर पर भाजपा कार्यकर्ताओं के द्वारा वृक्षारोपण भी किया गया। यही नहीं, भाजपा जिलाध्यक्ष के द्वारा बताया गया कि 1.25 लाख वृक्ष लगाने का उद्देश्य रखा गया है, जिसमें आज लगभग 50 वृक्ष पंडित दीनदयाल उपाध्याय के जन्मदिन पर वृक्षारोपण कर कार्यक्रम को सफल बनाया। वहीं जिला अध्यक्ष के द्वारा बताया गया कि पेड़ लगाना हमारा लक्ष्य नहीं है, इनका ध्यान रखना भी हमारा कर्तव्य है। हमने ये योजना बनाई है कि नगर मंडल अध्यक्ष व नगर मंडल के सदस्य 100 लोगों का चयन कर इन पेड़ों की देखभाल करेंगे। जब तक ये पौधे पूरी तरीके से लग नहीं जाते तब तक हम इन पौधों की देखभाल करेंगे। यही नहीं, जो लक्ष्य हमने रखा है उसको हम धीरे धीरे पूरा करेंगे। वहीं सभी पेड़ों को सुरक्षित लगाकर हम अपनी धरती को हरा भरा करेंगे, जिससे हमारा वातावरण शुद्ध रहे।
आज पंडित दीनदयाल के जन्म उपलक्ष्य में क्या संदेश रहेगा आपका, और आपने उनके जन्मदिन उपलक्ष्य बनाने के बाद में आपने वृक्षारोपण भी करा है?
हम सब भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, हमारे युगद्रष्टा और हम जिनके बताए हुए मार्ग पर चलते हैं, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की आज जन्म जयंती है। इस जन्म जयंती के अवसर पर आज सभी भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता, हमारे प्रदेश के सम्माननीय उपाध्यक्ष श्री ब्रजराज सिंह चौहान जी, हमारे पूर्व जिले के अध्यक्ष सम्माननीय दौलतराम गुप्ता जी और यहाँ भारतीय जनता पार्टी की वरिष्ठ नेत्री मिथिलेश तोमर जी, रमा जी, हम सब युवा मोर्चे के कार्यकर्ता, भाजपा के सभी कार्यकर्ता आज यहाँ पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के पार्क पर एकत्रित हुए और हमने पुष्पांजलि अर्पित की। साथ ही यह संकल्प लिया कि हरा भरा मध्य प्रदेश के अंतर्गत 75 लाख पेड़ युवा मोर्चा पूरे मध्य प्रदेश में लगा रहा है और इसी तारतम्य में श्योपुर में भी 1.25 लाख पेड़ श्योपुर में लगाने हैं। ये प्रक्रिया धीरे धीरे चलती रहेगी और केवल पेड़ लगाना नहीं है, पेड़ लगाकर उसका संरक्षण करना भी है। आज हमने 51 पेड़ यहाँ लगाए हैं। 51 पेड़ लगाने के बाद हमारा नगर मंडल का जो युवा मोर्चा है, अध्यक्ष सहित उनकी पूरी टीम, 11 लोगों की टीम इनकी चिंता करेगी। इन पेड़ों की चिंता करने के बाद जब हम अगले वर्ष पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की जयंती मनाने के लिए यहाँ आएंगे, तब हम उन पेड़ों की समीक्षा भी करेंगे। होता क्या है कि हम पेड़ लगा देते हैं, पेड़ लगाने के बाद उसकी कोई चिंता नहीं करता, पानी नहीं देता, इस कारण से वह पेड़ सूख जाता है और उसका पेड़ लगाने का सार तभी है जब हम उसकी चिंता करें। एक बार वो पेड़ 2-3 साल का जब बड़ा हो जाएगा तो प्रकृति के माध्यम से फिर वह बड़ा होकर और पर्यावरण संरक्षण की दिशा में काम करेगा। मध्य प्रदेश युवा मोर्चे को धन्यवाद, युवा मोर्चे के हमारे जिले की टीम को धन्यवाद कि उन्होंने पुनीत कार्य लिया है। जो आने वाली हमारी पीढ़ी है, उस पीढ़ी को पर्यावरण जिस प्रकार हमारा संरक्षित रहना चाहिए, बचना चाहिए, उस दिशा में एक बड़ा कदम युवा मोर्चे ने उठाया है।
धन्यवाद।